नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम और हर हर महादेव। मैं नीतीश नंदनी Basic Siksha के इस ऑनलाइन परिवार में आपका स्वागत करता हूँ। तो कैसे हैं आप सब लोग और कैसा रहा आपका बीता हुआ कल? वो कल जो बीता वो कैसा बीता? सीयूईटी का रिजल्ट आ चुका है। धीरे धीरे हर विश्वविद्यालय अपने रजिस्ट्रेशन पोर्टल को ओपन कर रहा है। जैसे बीएचयू ने ओपन कर दिया, दिल्ली विश्वविद्यालय ने किया, इलाहाबाद ने किया, जेएनयू ने किया। जगह जगह रजिस्ट्रेशन आप कर रहे हैं अपने cuet के मार्क्स के अनुसार, ठीक है, जितना आपको मार्क्स मिला है। इसी क्रम में अगर आज हम बात करें, ठीक है, आज हम बात करने वाले हैं the English and foreign language university, ठीक है। कहां पर है ये? ये हैदराबाद तेलंगाना में है। ये आपको वेबसाइट इसकी दिख रही होगी। ये विश्वविद्यालय जो है उन बच्चों के लिए थोड़ा बेहतर है जो बच्चे विदेशी भाषा में या इंग्लिश लैंग्वेज में, या फिर वो विदेशी किसी भाषा में, ठीक है, या इंग्लिश लैंग्वेज में बीए या ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, यूजी प्रोग्राम में जाना चाहते हैं, खास करके विदेशी भाषाओं में, ठीक है। तो उन बच्चों के लिए यहाँ पर एडमिशन पाना थोड़ा आसान होगा। क्या होता है, कैसे होता है, कब इसकी प्रक्रिया शुरू हुई है, ठीक है, और किन किन प्रोग्राम्स में यहाँ एडमिशन मिलता है, सारी डिटेल्स हम जानेंगे। आपको वीडियो के अंत तक बने रहना होगा, तभी आपको सारी चीज़ें पता चल पाएंगी। अगर हम बात कर रहे हैं इस यूनिवर्सिटी की, तो यहाँ पर इन्होंने अपना शेड्यूल जो दिया था वो ये है कि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट डेट जो है वो 18 जुलाई, 18 जुलाई से रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है इनकी, ठीक है, और 31 जुलाई तक इनका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चलेगा। मतलब 18 से लेकर के 31 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया चलेगी, ठीक है, इस यूनिवर्सिटी की। Preparing the list of the short list candidate 1 से 2 अगस्त के बीच में ये जितने भी शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स होंगे जिनके एडमिशंस हो रहे हैं यहाँ पर मेरिट लिस्ट के अनुसार, वो जो है उनको, आ, उनकी लिस्ट दे देगा। Uploading the list of the provisional selected candidate 7 अगस्त को दे दिया जाएगा। फर्स्ट राउंड एडमिशन काउंसलिंग जो है वो 22 से 26 अगस्त के बीच शुरू की जाएगी। मतलब अगस्त लास्ट तक जाते जाते जो है आपका सिलेक्शन जो है हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर रिपोर्टिंग टाइम है, ठीक है, अगर आप अरबिक, पर्सियन और कोरियन में है तो आपको 22 अगस्त को रिपोर्टिंग करना होगा। इटालियन, स्पेनिश, फ्रेंच में है तो आपको 23 अगस्त को करना होगा। चाइनीज, रशियन, जर्मन से कर रहे हैं तो आपको 24 अगस्त को, ठीक है। इंग्लिश में जाना चाहते हैं तो 25 अगस्त। जापानीज डिजिटल कम्युनिकेशन और परफॉर्म्स आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज में जाना चाहते हैं तो 26 अगस्त को। ये इन्होंने एक डेट रिलीज की है, ठीक है, इस डेट के अनुसार आपको जाना होगा। अगर हम बात करें कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में, कौन-कौन से सेक्टर में आप यहाँ यूजी कर सकते हैं और कौन-कौन से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चाहिए यूजी के लिए, ठीक है, तो यहां पर आइए देखते, पहले एक बार सीट देख लेते हैं, ठीक है। अगर आप यूजी प्रोग्राम के लिए जाना चाहते हैं, देखिए यहां बीए ऑनर्स इंग्लिश 40 सीटें हैं, अरबिक में 20 सीटें हैं, चाइनीज में भी 20 सीटें हैं, फ्रेंच में 20 हैं, German, Japanese, Korean, Persian, Russian, Spanish, Italian, performs arts, digital communication, सब में 20-20 सीटें हैं, इंग्लिश में 40 सीटें हैं यहाँ पर, ठीक है। यूजी प्रोग्राम में अगर आप उनके रीजनल कैंपस, कैंपस शिलोंग जाना चाहते हैं, वहां के लिए ऑफर कर रहे हैं तो इंग्लिश में 20 सीटें हैं और जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में 20 हैं। इनका एक और क्षेत्रीय कैंपस है लखनऊ में है, जहां से आप इंग्लिश से बीस सीटें हैं वहाँ पर, जहाँ से आप इंग्लिश में बीए ऑनर्स एंड रिसर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो लखनऊ में इनका भी एक रीजनल कैंपस है, एक रीजनल कैंपस शिलोंग में है, और जो इनका मेन कैंपस है वो फिलहाल हैदराबाद में है। तो ये ये इनके तीन कैंपसेस हैं, ठीक है। यहाँ से आप यूजी कर सकते हैं। और एक चीज आपको और बता दें, अगर आप यहाँ रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो देखिए इन्होंने साफ साफ कहा है कि रजिस्ट्रेशन फी जो है जनरल ओबीसी और पीडब्ल्यू के लिए 500 है, एससी एसटी के सॉरी जनरल ओबीसी के लिए जो है 500 है, एससी एसटी के लिए टू टू फिफ्टी है, और पीडब्ल्यू आप है तो आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करने होंगे। मतलब जनरल ओबीसी में आते हैं और ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो आपको 500 देना होगा, एससी एसटी में आते हैं तो आपको ढाई सौ देना होगा, और अगर आप फिजिकल डिसेबल हैं किसी तरीके से तो आपको सौ रुपये फीस देनी होगी। अब जरा हम बात कर लें कि आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन कौन से आपके सीयूईटी के रिजल्ट में होने चाहिए यहां पर जाने के लिए। तो यहां पर अगर जाना चाहते हैं आप, आप देखिए अगर यहां जाना चाहते हैं किस चीज में, यहां पर अगर आप BA honours journalism and mass communication में जाना चाहते हैं तो आपको एक लैंग्वेज चाहिए और जनरल टेस्ट चाहिए, ठीक है। यहां से आप बीए मास कम्युनिकेशन में जा सकते हैं। अगर आप जो हैं बीए ऑनर्स इंग्लिश में जाना चाहते हैं तो आपको एक लैंग्वेज चाहिए, ठीक है, और उसके बाद सीधे जनरल टेस्ट चाहिए, मतलब एक लैंग्वेज और जनरल टेस्ट, मतलब बीएचयू के लिए जो क्वालिफिकेशन है वही क्वालिफिकेशन ये आप ये फॉरेन यूनिवर्सिटी के लिए भी English and foreign language university में भी जा सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर बात करें सेक्शन वन से इंग्लिश ही चाहिए, हिंदी नहीं ले सकते आप, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे अगर अगर आप जो हैं बीए ऑनर्स अरबिक में करना चाहते हैं तो कोई एक लैंग्वेज, मतलब इंग्लिश में करना चाहते हैं तो इंग्लिश ही चाहिए, लेकिन अगर आप अरबिक में करना चाहते हैं तो आपके पास कोई एक लैंग्वेज होनी चाहिए और एक जनरल टेस्ट होना चाहिए। लैंग्वेज और जनरल टेस्ट के बेसिस पे आप अरबिक में अरबिक में ऑनर्स कर सकते हैं, ठीक है। अरबिक के अलावा आप जो चाइनीज में ऑनर्स करना है तो वहां पर भी एक लैंग्वेज चाहिए और जनरल टेस्ट चाहिए। मतलब बीएचयू के लिए जो क्वालिफिकेशन है वही क्वालिफिकेशन अरबिक के लिए फॉरेन लैंग्वेज यूनिवर्सिटी में है, वही क्वालिफिकेशन चाइनीज के लिए भी है, चाइनीज ऑनर्स करने के लिए भी है, वही क्वालिफिकेशन वही वही सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जर्मन के लिए भी चाहिए, एक लैंग्वेज जनरल टेस्ट, ठीक है। वही कॉम्बिनेशन जो है आपको जापानीज के लिए भी चाहिए, एक लैंग्वेज और जनरल टेस्ट। वही क्वालिफिक वही वही सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जो है वो कोरियन के लिए भी चाहिए, एक लैंग्वेज और जनरल टेस्ट। ज़्यादा मतलब जहां तक हम जहां तक इन्होंने बताया है वो यही है कि एक लैंग्वेज और जनरल टेस्ट चाहिए, इंग्लिश को छोड़ करके। इंग्लिश से अगर आप ऑनर्स करना चाहते हैं तो आपको लैंग्वेज में इंग्लिश चाहिए और एक जनरल टेस्ट चाहिए, ठीक है। तो ये यूनिवर्सिटी आप जा सकते हैं, ठीक है, अच्छी यूनिवर्सिटी है, फॉरेन लैंग्वेज में ही आपको ये ग्रेजुएशन कराती है, ऑनर्स की डिग्री देती है, the English and the foreign language. इसके तीन तीन कैंपस हैं, एक हैदराबाद में है, दूसरा शिलोंग में रीजनल कैंपस है, तीसरा लखनऊ में। लखनऊ वाला केवल इंग्लिश में कराता है, हैदराबाद मेन कैंपस है, वहां सारे लैंग्वेजेस की पढ़ाई होती है, फॉरेन लैंग्वेजेस की, ठीक है।
तो जिनको यहाँ जाना है, जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में फिट बैठ रहे हैं, जिनको लग रहा है कि मेरा मेरा जो है जनरल टेस्ट और लैंग्वेज में नंबर बहुत अच्छा नहीं है, हम बीएचयू नहीं जा सकते, हम बीएचयू से बीए आर्ट्स से हम हम चाइनीज पढ़ना चाहते हैं लेकिन नहीं पढ़ सकते, तो आप यहाँ से चाइनीज पढ़ सकते हैं। आप जेएनयू नहीं जा सकते क्योंकि आपको लगता है आपका नंबर थोड़ा कम है, तो आपको आप यहाँ से भी ग्रेजुएशन कर सकते हैं। घसावन राम डिग्री कॉलेज में पढ़ने से अच्छा कि आप यहीं से पढ़ लीजिए, ठीक है। तो चलिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, आप रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, चूकिएगा नहीं, इस बार चूकना नहीं है किसी भी कीमत पर, ठीक है। चलिए तब तक अपना ख्याल रखिएगा, जहां रहिए जैसे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, और हाँ सबसे बड़ी बात क्या है, खूब पढ़िए, क्योंकि पढ़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।